आज हम लोग बात करेंगे बाइंडरी टु ग्रे कोड कनवर्जन या ग्रे से बाइंडरी का कनवर्जन यूजली बच्चों को कन्फ्यूजन होता है कि एक जौर लगना तो है चलो ठेक है मगर कब ऐसे जाएगा और कब ऐसे जाएगा sorry यह अलग हो गया binary to gray जब होगा तो C देखो B कैसे बनता है ऐसे बनता है पहले यह उपर जाता है तो similarly इसको ऐसे ऐसे करना आपको महलब like half circle half circle पे आपको क्या करना है exor operation लगा देना है अब वो exor operation इस तरह से जाएगा जब binary to gray conversion यह आप कैसे करना है जब B का ऐसे होगा और जब gray to binary होगा means G कैसे बनेगा ऐसे बनेगा तो जब यह से पहला वाला तो दोनों में एक ही चीज़ है कि जो पहला element होगा जो भी पहली bit होगी वो as it is हमको नीचे ला देनी है यही gray से binary में भी as it is पहली bit को नीचे copy कर लेना है then XOR operation यूज करना है बस confusion एक ही चीज़ में होता है कि XOR लगाना किसमें क्या है तो इसमें कोई confusion वाली बात नहीं है जब आप binary से gray में convert करेंगे तो B means उपर से ऐसे जा रहा है half circle बन रहा है semi circle तो one से zero इसमें करेंगे अब XOR किसी को अगर पता नहों तो XOR याद करने का भी तरीका है zero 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 one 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 zero one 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 zero दो तरीके होते हैं अगर odd number of one होगा तो सीधे one लिख देना और even number of one होगे या फिर एक भी one नहीं होगा तब zero होगा पहला तरीका दूसरा तरीका zero से zero minus करो zero आएगा one से one minus करो zero आएगा और बाकी दोनों में one one zero से one minus करो तो भी one आएगा और one से zero minus करो तो भी one आएगा ठीक है तो ये XOR का दो तरीके हो गए अब इसका तरीका मैंने आपको बता दिया binary to gray conversion zero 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 one zero से one minus करो one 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 से one minus करो zero one zero one से zero minus करो one zero से one minus करो one और one से one minus करो zero अब आते हैं इस पे इसमें क्या होगा grade यानि कि ये A से जा रहा है नीचे का semicircle तो ये पहले हमने क्या किया पहले पहली बेट as it is copy की then 1 zero right one zero यानि one से zero minus करो one बचेगा one zero यानि की one से zero minus करो one बचेगा one से one minus करो zero बचेगा zero से one minus करो one बचेगा one से zero minus करो कित्ता बचेगा one one से one zero zero से one one ठीक बस इतनी सी चीज थी usually सबको याद रहते से बस 21 का confusion रहता है कि भी यह binary to gray जा रहे हैं तो कैसे एक जोर operation हम लगाएंगे कौन से दो बिट लें मलब ऐसे करके जाएं या फिर ऐसे करके जाएं बस इसी चीज़ का confusion है वोप आपको clear हुआ होगा थैंक यू